नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel S T C classes by Shatrughan Yadav में। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। छात्रों के द्वारा फिजिकल प्रोटेस्ट को देखते हुए आरआरबी ने एक नोटिस जारी कर दिया है। ये नोटिस आपके बगल में है। इसी नोटिस के बारे में आपको पूरा जानकारी देंगे कि इसमें क्या कुछ कहा गया है। पाँच सदस्यीय एक कमेटी गठित की गई है। इस कमेटी का काम है कि छात्रों की बातों को सुनना। छात्रों की बातों को आमने सामने नहीं सुनेंगे। सुनने के लिए इन्होंने एक जीमेल आईडी को पब्लिश किया है। इस नोटिस में आप देख सकते हैं। इस नोटिस को पहले आप थोड़ा सा देख लीजिए, फिर उसके बाद इस नोटिस में क्या-क्या कहा गया है, इस नोटिस का पूरा जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों, छात्रों की बात को कब तक सुना जाएगा, तो यह 16 फरवरी दो हज़ार तक छात्रों की बातों को सुना जाएगा और छात्र जो है अपनी प्रतिक्रिया RRB committee at the rate rail net dot G O V dot in पर देंगे। यहाँ जा कर के अपना प्रतिक्रिया देंगे। और ये जो कमेटी है क्यों बनाई गई है, कमेटी बनाई गई है आरआरबी एनटीपीसी का जो वैकेंसी है उसमें सीबीटी वन का जो रिजल्ट दिया गया है उसमें जो गड़बड़ी हुआ है उस पर जो छात्र फिजिकल प्रोटेस्ट कर रहे हैं और सीबीटी टू के लिए कितना छात्रों का चयनित किया जाना चाहिए, इन सभी बातों पर ये सुनेगा कमेटी। उसके बाद दूसरा है कि आर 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 सी जो ग्रुप डी के लिए वैकेंसी निकला है उस वैकेंसी में सीबीटी टू का जो प्रावधान रेलवे द्वारा लाया गया है वह सीबीटी टू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, होने से क्या परेशानी है, नहीं परेशानी है, इसके बारे में यानी कि RRB ग्रुप डी के बारे में ये जो है कमेटी और एनटीपीसी के लिए ये दोनों की समस्या का समाधान के लिए यह कमेटी गठित की गई है। कमेटी जो है 16 फरवरी तक छात्रों की बात को सुनेगा और उसके बाद 4 मार्च को आरआरबी को सौंपेगा। ये कमेटी का काम है, 4 मार्च को सौंपेगा। अब बात यह है कि 4 मार्च को ये आरआरबी को सौंपेगा तो सौंपने के बाद उसके बाद आरआरबी क्या डिसीजन लेता है। आरआरबी डिसीजन जब जो लेगा उसके बाद 4 मार्च के बाद ही यह डिसीजन लेगा। तो यह मान के चलिए कि कम से कम डेढ़ से दो महीना का टाइम और बढ़ जाएगा। यानी 23 फरवरी से एग्ज़ाम होने ही वाला था ग्रुप डी का और 15 फरवरी से एनटीपीसी का, 14 फरवरी से, तो ये जो है और डिले हो जाएगा, मतलब कि डेढ़ दो महीना और आगे बढ़ जाएगा। तो छात्रों के पास ये समस्या फिर से आया है। तो जो समस्या आया हुआ था इसका निदान के लिए एक कमेटी बनाया गया है। छात्रों को और टाइम आगे बढ़ जाएगा, ये जो वैकेंसी है ये और डिले हो जाएगा। तो यही इस कमेटी में कहा गया था। इसके अलावा और इस कमेटी में कुछ नहीं है। तो आप लोग जो कंटिन्यू तैयारी कर रहे हैं, कंटिन्यू तैयारी करते रहिए। परीक्षा तो होना ही है, बस थोड़ा सा लेट हो गया है।
अब आगे क्या होता है, छात्रों की बात जो है इस पर सुना जाएगा। ये पहले ही हम आपको बता दिए हैं। सुनने के बाद ये जो है आरआरबी को सौंपेगा रिजल्ट, उसके बाद आरआरबी क्या डिसीजन लेती है ना। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।